नमस्कार दोस्तों स्वागत करती हूँ आप सभी का एक्जाम अचीमेंट में जिसका की नया नाम है अब शिक्षा प्रवा ऐसी शिक्षा जो लगातार बहती रहे बढ़ती रहे और पहुंचाए हम सभी को हमारी मंचिल तक तो दोस्तों मैं करुणा शिक्षा प्रवा की इस लेकर आई हूँ क्लास 11 के बच्चों के लिए उनके पेंटिंग सब्जेक्ट की वीडियो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे देखेंगे सॉलूशन उनके चैप्टर नमबर 10 का जिसका की नाम है इंडू इस्लामिक इस्थापत्य कला के कलात्मक पहलू दोस्तों इस को देख सकते हैं तो दोस्तों शुरू करते हैं अपने कोश्य नमबर फर्स्ट से हमारा कोश्य नमबर फर्स्ट है इंडू इस्लामिक इस्थापत्य कला की क्या विसेश्ता है तो सबसे पहले मैं बता देते हूं दोस्तों इंडू इस्लामिक क्या है तो भारत में बनी आप सभी को पता है कि सात्वी शताब्दी में लगबग हो गया था और उसके 600 वर्ष भी जाने के बाद ले आने की लगबग जब बारवी शताब्दी आई उस वक्त भारत में विशाल एतिहासिक इमारतों का निर्मान हुआ और वो निर्मान जिस तकनीक से हुआ वही तकनीक कहलाई इंडो इस्लामिक वास्तुकला अब जान लेते हैं कि इंडो इस्लामिक वास्तुकला की विशेशताएं क्या हैं तो सबसे पहले हैं शहतीरों का प्रियोग, कोस्ठक, महराबदार सरचना, बहुस्थंब टेक जो की समतल छतों और छोटे उतले गुंबदों को सहारा देते थे इसके अतिरिक्त इसके बाद मुस्लिम वास्तुकारों ने इस्थानिये सांस्क्रती वेपरंपराओं पर आधारित भवन निर्माण की विशेशताओं का अवलोकन और अध्यन किया और उन में से जो विध्या उनको उप्युक्त लगी उनका समावेश और अनुप शेलियों का विकास हुआ जिसको इंडो सारसेनिक या इंडो इसलामिक इस्थापत्यकला के नाम से भी जाना जाने लगा ठीक है दोस्तों आजाते हैं कुर्शन नंबर सिकिन पर इंडो इसलामिक इस्थापत्यकला शेली से भारत का परिचे कैसे हुआ तो वही बात आजाती है यहां पर भी कि इसलाम धर्म का जो प्रागम था वो तो लगभग सात्वी आठ्वी शताबदी में हो गया था लेकिन तब मुस्लिम वर्गों का जो था काम वो तो बस यही था कि अपने धर्म का प्रचार प्रसार करें और यहां पर लूटना लूटके ले जाना फिर एक तरह से यहां पर वो बसना नहीं चाहते थे यहां से सिर्फ वो अपनी आर्थिक मदद करना चाहते थे ठीक है और अपने धर्म को प्रसारित करना चाहते थे लेकिन छेस्सो वर्ष जब बीत गए तो इन्होंने सोचा क्यों ना हम यहां पर ही रहना शुरू कर दें और इस कंट्री को ही अपनी कंट्री बना लें तो वो बात थी लगबग बार में शताब दीकी तो उस वक्त वो यहां पर आकर रहने लगे और यहां पर इमारतें बनाने लगे और जब उन्होंने इमारते बनाने का काम शुरू करा तब ही भारत जो है जानने लगा किसको उनकी तकनीक को जिसके बारे में यहां पर बात की जा रही है तो जिसके चलते भारत इस्थापत्य कला की मारतों के निर्माण की तक्नीक से परिचित हुआ और धीरे धीरे इस कला में कुछ भारत्य तत्व और कुछ इस्थापत्य कला का विकास हुआ यानि की कुछ तो उसके अंदर भारते तत्व थे और कुछ इस्लामिक तत्व थे बात कर लेते हैं कोशन नमबर तीन की तो कोशन नमबर तीन है मुगल इस्थापत्य कला की क्या विशेशताएं है आरंब में मुगल इस्थापत्य कला की कुछ निश्चित तकनी की तथा अलंकरण मात से लोग प्रियवे प्रचलित था जैसे की वो थी शहतीरों का प्रियोग, कोस्टक, बहुँस थंब टेक जो की शम्तल छदो अथ्वा छोटे उथले गुंबदों को शहारा देते थे आगे चल कर निर्माण की महराव दर्शन रचनाओं से भी इनका परीचे हुआ ये महरावे गुंबद के बाहर को सहने में सक्षम थी, हाला की ऐसी महरावों के निर्माणों की आवशक्ता थी जो बड़े गुंबद के भाहर को सहने के लिए अंदर की और क्रम में इस तरह जोड़ी जाए कि मध्य का पत्थर ना केवली ने रोकने में समर्थ हो बलकि अधिक विस्तार वाले विशाल गुंबद के भाहर को इमारत के बाहे दिवारों पर डालने में भी सक्षम हो ताकि विशाल गुंबद के नीचे की इमारत को इस्थम्ब मुक्त रख कर अधिक रिक्ति स्थान बनाया जा सके किसी इमारत के निर्माण में ध्यान रखने योग्य अन्ने पहलूं से भी मुस्लिम वास्तुकारों का परिचे हुआ मुस्लिम वास्तुकारों ने इस्थान ये संस्कृतिवे परंपराओं पर अधारित भवन निर्माण की विशेशताओं का अवलोकन वे अध्यन किया उनमें से जो विधियां उन्हें उप्युक्त लगी उन्होंने उनका समावेश व्यानुपालन अपने द्वारा बनाए गई इमारतों में कर लिया आजाते हैं कुश्य नंबर फोर पे कुतुब मिनार की सयोज नात्मक ववस्था का वर्णन कीजिए तो भारती इस मारकों में विश्विस्तरिय पहचान रखने वाले गंगन चुम्बी इमारत कुतुब मिनार का निर्मान दिल्ली संतनत के संस्थापक कुतुब बुद्दीन एबक वे उसके उतरादिकारी दामाद इल्दुत मिशने करवाया था कुतुबकार्थ होता है इस्थम्ब जो न्याय में संप्रभुता का प्रतीक हो यह मिनार कुवत उल इसलाम मस्जित के दक्षणी प्रवेश द्वार जिसे की अलाई दर्वाजा कहा जाता है के पास इस्थित है इसका उप्योग नमाज अदा करने के लिए किया जाता था प्रारंब में ये इमारत चार मंजिला थी जबकि वर्तमान में इसकी पाँच मंजिले हैं जो उपर की और क्रमश छोटी होती जा रहे हैं पहली तीन मंजिलों का जो निर्माण है वो लाल बलुआ पत्थर से किया गया है उस पत्थर को विसिस्टाकार में तराश करत थाउन पर उतकरस्ट लेखन उतकरिन करके बनाई गई है उपर की दो मंजिले लाल पत्थर में सफेद संगमर्मर के बहतरीन संयोजन से निर्मित की गई है उपरी मंजिल जो फ्रोज सहातुगलक के काल में छटी करस्थ हो गई थी उसे उसने दो भागों में विभक्त कर संगमर्मर से बनवाया था प्रतेक मंजिल को अलग दिखाने के लिए बाहर की और सजाफ्टी स्थलों का गेरा बनाया गया है शहर का दूर तक द्रश्याव लोकन करने के लिए इन छज्जों पर संकीन द्वार बनाए गए है इन द्वारों तक पहुँचने के लिए अंदर सीणिया बनी हुई है जो की वर्तमान में सुरक्षा की ड्रिस्टी से बंद कर दी गई है आ जाते हैं कुश्यन नमबर फाइव पर कुश्यन नमबर फाइव है गोल गुमबद इमारत की क्या विशेश्ता है तो गोल गुमबद मुहमद आदिल शाहा का मकबरा है और इसका निर्माण भी आदिल शाहा ने ही करवाया था और कब करवाया था 1659 इश्वी में करनाटक के बीजापुर में और ये इंडो इस्लामिक सैली पर ही बना हुआ है ये एक चूना पत्थर और इंटो से बनी हुई इस्मरती इमारत है जिसका आधार 47.5 मीटर भुजा वाला वर्गाकार तथा जो इसका गुमबद है वो 44 मीटर व्यास वाला है इसकी उचाही 33.22 मीटर है गुमबद के आधार में कमल पंखुडी रूपी आकरतियां बनी है एशिया के सबसे बड़े गुमबदों में से ये एक है इस इमारत के अंदर एक विशाल हॉल बना हुआ है और गुमबद के अंदर की और आधार प्रदान करने के लिए आर्क और गैलरी बनाई गई है इमारत के चारो कोनों पर अस्ट कोन है साथ मंजिलो वाली मिनारे है इन मिनारों में गुमबद तक जाने के लिए सीड़िया बनी हुई है गुमबद के गुला काराधार को अंदर से अलंकरत करने के लिए लटकती हुई कुछ आकरतियां बनाई गए है गुल गुमबद मध्य युगीन भारत की बहतरीन शेलियों का मिश्रण है इसकी सरचनात्मक विशेशताओं में महतवपूर है इसका गुमबद महरावें गणितिय समान उपात तथा भार को वेहन करने की तकनीक और इसकी पर्षन सर्ली तो दोस्तों ये थे आपके चिप्टर नमबर टेन इंडोर इसलामिक वास्तुकला पर बेस इंपोटेंट कोश्चन्स तो दोस्तों उमीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी आपको सभी कुछ अच्छे से समझाया होगा तो दोस्तों प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कर दें और इसी तरह की और वीडियो को देखने के लिए बने रहें सिक्षा प्रवा के साथ